नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से।
मिल सकता है हजारों टन सोने का भंडार। 60 फीट की खुदाई में ही निकलने लगे सुनहरे चमकीले पत्थर। बिहार के बांका जिले में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की टीम धरती के नीचे दबे सोने के अपार भंडार ढूँढने में जुट गई है। जानकारी के मुताबिक इस इलाके में 650 फीट तक की खुदाई करनी है और अब तक 50 से 60 फीट तक खुदाई हो चुकी है। इस दौरान ही सुनहरे चमकीले पत्थर या फिर कोई खनिज पदार्थ निकल रहा है। क्या बिहार की जमीन के अंदर हजारों टन सोने का भंडार है? क्या सोने के इस भंडार के निकलने के बाद बिहार की किस्मत बदलने वाली है? इसका पता लगाने के लिए बिहार के बांका जिले में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की टीम धरती के नीचे दबे सोने के अपार भंडार की खोज में पहुँची है। दरअसल पिछले कुछ दिनों से बिहार के बांका जिले के कटोरिया प्रखंड अंतर्गत खेरवार गाँव चर्चा का विषय बना हुआ है। इसकी वजह यह है कि पिछले कुछ दिनों में यहाँ पर कुछ चमकीले और सुनहरे पत्थर जमीन के भीतर से निकले हैं। इसको देखकर इस बात की संभावना जताई जा रही है कि शायद इस गाँव की जमीन के अंदर हजारों टन सोना दबा हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो निश्चित रूप से इस इलाके के लोगों की किस्मत बदल सकती है। भारत सरकार की भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की टीम को इसके बारे में जानकारी मिली थी। इसके बाद कुछ महीने पहले उसने इस पूरे इलाके का हवाई सर्वेक्षण कराया। जब उन्हें भी इस बात की संभावना लगी कि इस इलाके की जमीन के नीचे हजारों टन सोना हो सकता है, तो फिर उन लोगों ने यहाँ पिछले चार पाँच दिनों से खुदाई का काम शुरू करवाया है। बताया जा रहा है कि कोलकाता से भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के इंजीनियर खेरवार गाँव पहुँचे हैं। यहाँ पर वे लगातार कैंप कर रहे हैं और जमीन खुदाई का काम चल रहा है। जानकारी के मुताबिक इस इलाके में 650 फीट तक की खुदाई करनी है और अब तक 50 से 60 फीट तक खुदाई हो चुकी है। अब तक हुई खुदाई के दौरान जो भी सुनहरे चमकीले पत्थर या फिर कोई खनिज पदार्थ निकल रहा है, उसे एक बॉक्स में रखकर भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की लैब में भेजा जा रहा है ताकि पता किया जा सके कि वह क्या है। स्थानीय लोगों का कहना है कि पिछले कई सालों से उन्हें इलाके में सुनहरे और चमकीले पत्थर मिले हैं जो उन्हें हीरे जैसे लगते हैं। खेरवार गांव के एक ग्रामीण ने कहा, हो सकता है हमारे गांव के जमीन के अंदर हजारों टन सोना हो। अगर ऐसा होता है तो हमारे गांव की किस्मत बदल जाएगी। अंग्रेजों के जमाने में भी गांव में खुदाई का काम हुआ था। बताया जा रहा है कि अंग्रेजों के जमाने में भी इस गांव में खुदाई का काम हुआ था, मगर उस दौरान अत्याधुनिक मशीन नहीं होने के कारण अंग्रेज ज्यादा खुदाई नहीं कर पाए थे। अब मगर अत्याधुनिक मशीन की मौजूदगी है, लिहाजा फिर से इलाके में एक बार फिर से खुदाई का काम शुरू किया गया है ताकि पता चल सके कि क्या वाकई इस इलाके में जमीन के नीचे हजारों टन सोने का भंडार मौजूद है।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।